रविवार को सपा नेता swami prasad maurya का वाराणसी में जमकर विरोध हुआ है। सोनभद्र जाते समय टेंगरा मोड़ पर भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं ने swami prasad maurya का जमकर विरोध किया और काले झंडे दिखाए। सपा नेता के वाहन पर काली स्याही भी फेंकी गई। swami prasad maurya के काफिले पर काले कपड़े फेंके गए। इस दौरान जय श्री राम के नारे भी गूंजते रहे। पुलिसकर्मियों ने प्रदर्शन कर रहे युवकों को पीछे किया, तब जाकर swami prasad maurya का काफिला आगे के लिए रवाना हुआ। विरोध प्रदर्शन में शामिल हुए भाजपा नेता दीपक सिंह राजवीर ने यह कहा कि swami prasad maurya बार बार सनातन पर सवाल उठा रहे हैं। रामचरितमानस पर विवादित टिप्पणी को लेकर भी हम उन्हें कभी माफ नहीं करेंगे। उन्हें माफी मांगनी होगी। हम उन पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि swami prasad maurya सिर्फ और सिर्फ देश को बांटना चाहते हैं। उनका ना कोई सिद्धांत है ना कोई विचार। वह एक मौका परस्त व्यक्ति है जिसने बहन कुमारी मायावती के चरण छूने से गाली देने तक का सफर तय किया है। मध्य प्रदेश में इस साल विधानसभा चुनाव होने हैं। इस बीच शिवराज सरकार विकास यात्रा लेकर निकल रही है। इस यात्रा का कई जगह जमकर विरोध देखने को भी मिल रहा है। शनिवार को उमरिया जिले में भी विकास यात्रा का जमकर विरोध हुआ। लोग जिला पंचायत अध्यक्ष के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाते दिखे। कार्यक्रम स्थल पर स्थानीय लोग bjp मुर्दाबाद के नारे भी लगाते हुए दिखे। लोगों ने भाजपा के नेताओं को चेतावनी देते हुए कहा, काम नहीं तो वोट नहीं। इस घटना पर कांग्रेस पार्टी के जो प्रतिक्रिया है नेताओं की वो भी सामने आई है। कांग्रेस पार्टी ने पी सी सी चीफ kamalnath के बयान का हवाला देते हुए कहा है कि विकास यात्रा में bjp की चौतरफा फजीहत हो रही है, इसलिए kamalnath जी इसे bjp की निकास यात्रा बता रहे हैं। वहीं कांग्रेस ने सीएम शिवराज का जिक्र करते हुए ये कहा कि यह तो bjp की अंतिम यात्रा बन गई है। विकास यात्रा में bjp का जमकर विरोध हो रहा है। अब तक यह विरोध सिर्फ bjp नेताओं को खरी खोटी सुनाए जाने तक ही सीमित था, लेकिन अब जनता के बीच में bjp के प्रति नाराजगी इतनी बढ़ गई है कि अब वह bjp के नेताओं को खदेड़ने पर भी उतारू हो गई है। दिल्ली में हो रहे jamiat ulema e hind के सम्मेलन के मंच पर उस समय हंगामा मच गया जब molana arshad madani ने अपने भाषण में ओम और अल्लाह को एक होने के लिए कहा। इससे मंच पर बैठे धर्मगुरु नाराज हो गए और उठकर मंच से चले गए। मदनी jamiat ulema e hind के चौंतीसवें सत्र में मोहन भागवत के बयान की आलोचना कर रहे थे। molana arshad madani ने अपने भाषण में कहा कि मैंने धर्मगुरु से पूछा, जब ना कोई था, ना श्री राम और ना ब्रह्मा, तो मनु ने किसकी पूजा की? कुछ लोग कहते हैं कि हम ओम की पूजा करते हैं। मैंने कहा हम इसे अल्लाह कहते हैं। आप भगवान हैं, फारसी भाषी भगवान और अंग्रेजी बोलने वाले भगवान हैं। उधर मदनी के बयान का विरोध करते हुए जैन साधु लोकेश ने कहा कि यह अधिवेशन लोगों को एकजुट करने के लिए किया जा रहा है, ऐसी आपत्तिजनक बातें क्यों? molana arshad madani द्वारा दिए गए इस बयान को लेकर मंच पर बैठे धर्मगुरु खड़े हो गए और मदनी विरोध करते हुए वहां से चले गए।
jamiat ulema e hind के सम्मेलन के मंच पर जब molana arshad madani ने अपने भाषण में ओम और अल्लाह को एक होने के लिए कहा तो इससे मंच पर बैठे धर्मगुरु नाराज हो गए और उठकर मंच से चले गए। मदनी के भाषण के बाद में मंच पर मौजूद acharaya lokesh muni ने नाराजगी जताते हुए कहा कि हम उनके यानी arshad madni के बयान से सहमत नहीं हैं, हम सिर्फ एक साथ रहने के लिए सहमत हुए। दरअसल मदनी jamiat ulema e hind के चौंतीसवें सत्र में मोहन भागवत के बयान की आलोचना कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने ये बात कही थी। धर्मांतरण के मुद्दे पर बोलते हुए मौलाना ने कहा कि हमने कभी किसी का जबरन धर्मांतरण नहीं कराया है। उन्होंने कहा कि हम और आप लगभग चौदह सौ वर्षों से एक साथ रहते हैं, हमने कभी किसी का जबरन धर्म परिवर्तन नहीं कराया है। हमारा मानना है कि जबरन धर्मांतरण लंबे समय तक नहीं चल सकता। arshad madni ने आगे कहा कि हमारे पूर्वज मानुस हैं और आप हमें घर लौटने के लिए कहते हैं। हम मर जाएंगे लेकिन अपने अल्लाह को नहीं भूलेंगे। गौतम अडानी के मुद्दे को लेकर दिल्ली से लेकर मुंबई तक bjp कार्यालय के बाहर आम आदमी पार्टी भारी विरोध कर रही है। इस बीच अडानी मुद्दे पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय तक मार्च शुरू करने पर पुलिस ने लाठियां चार्ज कर दी। पुलिस के द्वारा आपके कार्यकर्ताओं पर लाठियां बरसाने का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। इसमें करीब पच्चीस से ज्यादा आप कार्यकर्ता घायल भी हुए हैं। दरअसल आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि bjp अडानी की मदद करती है। आम आदमी पार्टी ने सरकार पर एक व्यक्ति को कोयला, गैस, शिक्षा, हवाई अड्डे बेचने का आरोप लगाया। आप नेताओं ने विरोध प्रदर्शन के दौरान कहा कि bjp के इस काम ने देश को बर्बाद कर दिया है। आपका कहना है कि कुछ दिनों में हमें जय भारत माता की जगह जय अडानी का नारा लगाना होगा। इसकी आगे की जांच के लिए एक कमेटी बनाने की मांग भी की गई है। पार्टी नेताओं द्वारा मोदी अडानी भाई भाई देश बेचकर खाई मलाई के नारे भी लगाए जा रहे हैं। ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता neeraj chopra नए एथलीट सत्र की शुरुआत से पहले कड़ी ट्रेनिंग कर रहे हैं। उनका जिम में ट्रेनिंग करते हुए एक वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है। बता दें कि नीरज ने हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के पोर्ट शेफ्टरम में उद्घाटन आयु वर्ग टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में भारतीय अंडर नाइनटीन महिला क्रिकेट टीम की आ, महिलाओं को चीयर करने के लिए अपने व्यस्त कार्यक्रम से समय निकाला था। फाइनल से पहले जिसे भारत ने इंग्लैंड को हराकर जीता था। नीरज ने शेफाली वर्मा की अगुवाई वाली टीम से अपने शानदार करियर के किस्सों के बारे में भी बात की थी। रविवार को चैंपियन neeraj chopra भाला फेंकने वाले अंदाज में वापस आ गए थे और उन्होंने अपने बैकहैंड कंधों में मांसपेशियों को हाइपर एक्सटेंड करते हुए एक दीवार पर मेडिसिन बॉल फेंकते हुए वीडियो पोस्ट किया था। बता दें कि ट्रैक और फील्ड एथलीट प्रतिस्पर्धा में भाला फेंकने वाले खिलाड़ी नीरज ने सतासी दशमलव अट्ठावन मीटर भाला फेंककर टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार इक्कीस में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा है।
उदयपुर शहर के कालाजी गोराजी क्षेत्र की पंजाब नेशनल बैंक शाखा से एक चौंकाने वाला मामला सामने आया। लॉकर में रखे लाखों रुपए के नोट और संपत्ति के कागजात को दीमक खा गए। यहां बैंक के लॉकर में रखे दो लाख पंद्रह हजार रुपए के नोट को दीमक खा गए थे। इस बात का खुलासा तब हुआ जब बैंक लॉकर नंबर दो सौ पैंसठ की मालकिन सुनीता मेहता अपने लॉकर में पड़े रुपए को निकालने के लिए बैंक गई थी। उन्होंने देखा कि यहां पर सारे पैसे दीमक खा गए थे। लॉकर में दीमक देखकर उन्होंने इस बात की सूचना बैंक के प्रबंधक को दी। दो लाख रुपए कपड़े के थैले में रखे थे, जबकि पंद्रह हजार बैग के बाहर रखे थे। खराब हुए पंद्रह हजार रुपए के नोट को बैंक मैनेजर ने हाथों हाथ बदल दिया। लेकिन जब सुनीता ने घर जाकर नोटों से भरा बैग खोला तो उसमें रखे दो लाख रुपए के नोट में भी दीमक लगी हुई थी। बैंक प्रबंधन ने लॉकर के चारों ओर दीमक रोधी दवा का छिड़काव कर दिया। बैंक की ओर से बाकी लॉकर को जो धारक थे उनको भी लॉकर खोलने के लिए बुलाया जा रहा है। इस बीच लोगों ने बैंक कर्मचारियों की लापरवाही को लेकर भी हंगामा किया। बाहुबली नेता मुख्तार अंसारी के लड़के abbas ansari चित्रकूट जेल में बंद हैं और उनकी पत्नी ऐसे मिलने आती हैं जैसे किसी होटल में जा रही हूं। अब्बास की पत्नी निखत हर रोज अपने शौहर से मिलने जेल जाती थी। इसका खुलासा करते हुए चित्रकूट की sp vrinda shukla ने उन दोनों को रंगे हाथों पकड़ लिया। उन्होंने कहा कि यहां पर पूरी फील्डिंग सेट थी, जेल के अंदर प्राइवेट कमरा मिलता था, दोनों घंटों एक साथ वहां पर समय बिताते थे। जानकारी के मुताबिक sp वृंदा को इसकी भनक लग गई थी। एक दिन अचानक उन्होंने जेल में छापा मार दिया। रेड के दौरान मुजरिम अब्बास जेल में नहीं था, वो जेल के अंदर एक प्राइवेट रूम में पत्नी के साथ था। जेल के एंट्री रजिस्टर में भी उसका नाम नहीं था। डी एम और एस पी ने दोनों को साजिश रचते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। इस मामले में एस पी वृंदा ने कड़ा एक्शन लेते हुए पत्नी निखत समेत ड्राइवर को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। मीडिया से उनका रूबरू होने का तरीका लोगों को काफी पसंद आया और उन्हें जमकर तारीफ भी उनकी की गई। paryagraj में विदेशी प्रवासी साइबेरियन पक्षियों ने डेरा जमा लिया है। ये पक्षी साइबेरिया से हजारों किलोमीटर की उड़ान भरकर यहां संगम तट पर पहुंचते हैं। ये पक्षी जो हवा में उड़ते हैं और पानी में तैरते भी हैं। साइबेरिया बहुत ही ठंडी जगह है, ऐसे में उस तापमान में इन पक्षियों का जिंदा रह पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये पक्षी हजारों किलोमीटर की दूरी तय करके भारत आते हैं। संगम के साथ ही गंगा तथा यमुना नदी के ऊपर भी उड़ते यह पक्षी सैलानियों के लिए आकर्षण का केंद्र बने हैं। सुबह से लेकर देर शाम और फिर रात में भी नौका पर भ्रमण करने वाले सैलानियों को यह पक्षी अपनी ओर आकर्षित करते हैं। सैलानी भी इनको बेसन की सेव की नमकीन के साथ ही अन्य पदार्थ भी खाने के लिए देते हैं। यहाँ पर ठंड की दस्तक के साथ ही हजारों किलोमीटर दूर से आने वाले पक्षी अपना जमावड़ा प्रारंभ कर देते हैं। इनका प्रवास यहाँ पर मार्च के पहले हफ्ते तक रहता है। इस वर्ष भी साइबेरियन पक्षी paryagraj संगम पर दिखाई दे रहे हैं।
हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की डेथ सर्टिफिकेट बनाकर उसे निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर अपलोड करने की जानकारी सामने आने के बाद में खलबली मची हुई है। मनोहर लाल खट्टर के नाम का मृत्यु प्रमाण पत्र जारी करने वाली संस्था के आगे सोनभद्र के पन्नूगंज शाहगंज पी एच सी का उल्लेख है। हालांकि यू पी के सोनभद्र जिले में पन्नूगंज और शाहगंज में कोई पी एच सी नहीं है। इस बात पर भी सवाल खड़े हुए थे। दरअसल वहां कोई पी एच सी तो नहीं है और जहां है वहां से कोई प्रमाण पत्र जारी नहीं किया गया है। ऐसे में इसे किसी व्यक्ति की शरारत मानकर जांच की जा रही है। जारी किए गए प्रमाण पत्र में मनोहर लाल खट्टर पुत्र हरबंश लाल के नाम से पांच मई दो हज़ार बाईस मृत्यु की जानकारी दी गई है। प्रमाण पत्र में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का नाम लिखा हुआ है। सोशल मीडिया पर यह प्रमाण पत्र सामने आने के बाद में लोग यू पी सरकार पर तंज कस रहे हैं। वहीं सोशल मीडिया पर जब यह पत्र वायरल हुआ तो हरियाणा सरकार ने भी इस पर नाराजगी जताई।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।